आज का प्रथम प्रश्न है ये, पूज्य महाराज जी ठाकुर जी का जन्म यदुवंश में ही क्यों हुआ? क्यों जी, किसी भी वंश में होता, आपको तो प्रश्न करना था इसमें क्यों हुआ। अरे कहीं तो हो गई, फिर भी आपने पूछा। तो भगवान का अवतार तो सभी जगह होता है, नरसिंह अवतार, कहीं वामन अवतार, कच्छप अवतार, मोहिनी अवतार, भगवान के तो नाना अवतार हैं, तो सभी जगह भगवान अवतार लेते हैं। फिर भी आपने यदुवंश में पूछा, उसका कारण है कि राम और कृष्ण अवतार यदुवंश में हुआ। राम कृष्ण अवतार ब्राह्मण कुल में क्यों नहीं हुआ और कुल में क्यों नहीं हुआ? इसका उत्तर ये है क्योंकि जब जब हो ही धर्म की हानि, बाढ़ी असुर अधम अभिमानी, तब तब प्रभु धरि विविध शरीरा, हरहि कृपा निधि सज्जन पीरा। तो भगवान ने गीता में कहा, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहं परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृताम। अब ये दुष्टों का संहार करना है, जिस अवतार में, जिस अवतार में दुष्टों का संहार करना, तो दुष्टों का संहार कार्य किसके हाथ में है? राजा या क्षत्रियों के हाथ में। ये राजधर्म है, क्षत्रिय धर्म है, दुष्टों का संहार करना, और किसी का धर्म नहीं है। तो राजधर्म क्षत्रिय धर्म है दुष्टों का संहार करना, उनको उचित दंड देना, तो ये काम तो क्षत्रिय का है। इसलिए भगवान क्षत्रिय कुल में ही जन्म लेते हैं, क्योंकि भगवान को संहार लीला करनी है, इसलिए भगवान का क्षत्रिय कुल में जन्म लेना ही तभी सार्थक होगा जब वो दुष्टों का संहार करेंगे। यदि भगवान क्षत्रिय कुल में जन्म लेंगे तो दुष्टों का संहार, दुष्टों को उचित दंड कैसे दे पाएंगे? तो मनुष्य की जो मर्यादा है, जो सनातन मर्यादा है, वो यही है कि क्षत्रिय का धर्म है, ये राजधर्म है, दुष्टों को उचित दंड देना। इसलिए भगवान परित्राणाय साधु नाम विनाशाय च दुष्कृताम, दुष्टों का संहार विनाश लीला करने के लिए भगवान का अवतार क्षत्रिय कुल में होता है। अब प्रश्न किया यदुवंश में क्यों? तो क्षत्रियों के दो मुख्य वंश हैं, चंद्रवंश और सूर्यवंश। तो सूर्यवंश में तो भगवान अवतार ले ही चुके थे राम जी, अब रह गया चंद्रवंश, इसलिए भगवान चंद्रवंश में अवतरित होते हैं। तो राम अवतार भगवान ने लिया राजा के घर। भगवान ने सोचा अब की बार राजा के घर अवतार नहीं लेना, अब की बार क्षत्रिय के घर अवतार लेना, जो राजा ना हो। तो यदु महाराज को उनके पिता का श्राप है कि तेरे वंश में आज के बाद कोई भी राजा नहीं बनेगा, तुम साधारण क्षत्रिय रहोगे। तो भगवान ने सोचा राजा के घर में तो पूर्व जन्म में अवतार लिए राम अवतार, अब की बार मुझको राजा के घर में नहीं साधारण क्षत्रिय के घर में जन्म लेना है। इसलिए भगवान श्री कृष्ण और भगवान के पिता यदुवंश यदु महाराज तक कोई भी राजा नहीं, क्योंकि ये उनके पिता का श्राप था, श्रीयाति महाराज का श्राप था, इसलिए उस वंश में कोई भी राजा नहीं बनेगा। तो भगवान को राजा नहीं बनना था क्योंकि राम अवतार में राजा बन गए थे। अब की बार राजा न बन के क्षत्रिय बनना है, क्षत्रिय इसलिए बनना क्योंकि दुष्टों का संहार करना है। इसके बाद फिर प्रश्न उठता है कि चंद्रवंश में और भी तो कितने वंश, चंद्रवंश में अवतार लिया, तो उसका भी कारण है। कहा कि जब राम जी का अवतार होता है तो उस समय लिखा हुआ कि मास दिवस कर दिवस भा मर्म न जाने कोय, रत समेत रवि था के निशा कवन विधि होए। तो जिस समय राम अवतार हुआ था उस समय एक मास तक सूर्य स्थिर रहा और सूर्य भगवान राम जन्म एक महीने जो उत्सव मनाया, मास दिवस कर दिवस भा, माने एक महीने का एक दिन हो गया। तो सूर्य जाए तो चंद्रमा आए। तो बाद में चंद्रमा ने राम जी से शिकायत की, प्रभु एक मास तक आपका जन्म उत्सव मनाया गया और मैं अभागा आपका जन्म देख नहीं पाया। सारे देवताओं ने आपके जन्म का आनंद लिया और मैं नहीं ले पाया, क्योंकि सूर्य आगे बढ़े तो मैं आऊं। तो भगवान ने कहा कोई बात नहीं, अगली बार जब तुम प्रकट होगे तब ही मैं प्रकट होऊंगा। तुम रात्रि के बारह बजे निकलोगे अष्टमी का चंद्रमा, तो मैं अष्टमी को और तुम्हारे निकलते अवतार लूंगा। और मैं Mathura से जब गोकुल जाऊंगा तुम आराम से मुझको अकेले देखते रहना, कोई मुझको नहीं देखेगा, तुम ही देखते रहना। और पिछला जन्म मैंने लिया, अब की बार मैंने जन्म लिया सूर्य वंश में, अगली बार जन्म लूंगा तुम्हारे ही वंश में। और अब की बार भले मैं सूर्य वंश में मैंने जन्म लिया, राम जी बोले चंद्रमा से, अब की बार भले मैंने सूर्य वंश में जन्म लिया, लेकिन मैं अपने नाम के साथ तुम्हारा नाम रखूंगा। मेरा नाम राम सूर्य नहीं होगा, मेरा नाम राम चंद्र होगा, तुम्हारा नाम मैं अपने नाम के साथ लगाऊंगा। और अगले अवतार में भी मेरे नाम के साथ तुम्हारा नाम होगा कृष्ण चंद्र, और तुम्हारे ही वंश में अवतार होगा। और जब तुम जब तुम निकलोगे तभी मैं अवतरित होऊंगा, और Mathura से गोकुल के रास्ते में तुम अकेले मुझको जी भर के देखना। कहा प्रभु दो चार घंटे तो देख पाऊंगा, लेकिन यहाँ तो एक महीना चंद्र सूर्य ने देखा है, तो मुझको भी तो कम से कम महीना मिले। भगवान ने कहा ठीक है, तुम महीने की बात कर रहे हो, मैं छः महीने की एक रात बनाऊंगा रास के समय, और तुम जी भर के मेरी रास देखना, उस समय सूर्य पास भी नहीं आएगा। तब चंद्रमा प्रसन्न हुए, और इसलिए भी भगवान ने अगली बार माने कृष्ण रूप में जब जन्म लिया तो चंद्रमा चंद्रवंश में जन्म लिया है। तो आपका प्रश्न था कि पूज्य महाराज जी ठाकुर जी का जन्म यदुवंश में ही क्यों हुआ, तो आपके प्रश्न का उत्तर।